नमस्कार मैं सोनी ओचा स्वागत है आपका अनिन 24 नीज में चलिए रुख करते हैं जारखंड के खबरों की ओड़ विजली विभाग के उदासीन रवईय और लचर विवस्था से चिरकुंडा नगर परीसत के वौड संख्या 10 की पार्शत निस्मा खातून के नेत्रित्व में कई स्थानिय महिलाएं वपुरुशों ने चिरकुंडा स्थत वजले विभाग के कार्याले का घिराओ किया और विभाग के खिलाफ जम कर हला बोला अस दौरान लोगों का गुस्था साथवे आस्मान पर दिखा और विभाग के S.D.O. वकनिया अभियंता के विरुद भडास निकालते दिखे पारशद निस्मा खातून ने बताया कि उनके वार्ड में बिजली के तार लोगों के सर को छूकर गुजर रहे हैं तार वा पोल की स्थिती काफी जरजर हो गई है पिछले एक वर्ष से भी ज़ादा की समय से विभाग को लिखित्व मोखी क्रूप से बताने का काम किया लेकिन एक वर्ष बीज जाने के बाद भी विभाग कुमकर्णी नीन से नहीं जागी है आज उसे विभाग को नीन से जगाने आए हैं दुरभाग गया है कि कार्याले का घिराव हमारे नित्रित्व में स्थानिय लोगों द्वारा किया गया लेकिन पिछले दो घंटे में विभाग का SDO वज़े ही अभी तक नहीं पहुंचे हैं बार बार फोन करके बुलाए जाने के बाद भी उनके द्वारा उदासीन रवईया इस बात को दर्शाता है कि पदाधिकारी का रवईया छेतर की जनता के प्रती किस प्रकार का है पारशद निस्मा खातून ने कहा कि जब तक विभाग का कोई पदाधिकारी पहुँच कर ठोस आसवासन नहीं दे देता तब तक घेराव जारी रहेगा वहीं पारशद प्रतिनिधी राजु अंसारी ने बताया कि कई जगह पोल गिरे हुए हैं पोल की स्थिती काफी जरजर है लेकन विभाग आम आदमी के जिंदगी से खिलवार कर रहा है विभाग के प्रती लोगों का गुस्सा चरम पर है विभाग के लोग आम गरीब लोगों के प्रती बढ़ा हुआ बिल और प्राथमी के दर्च करने के लिए ही है जनता का है तुन के लिए कोई माइने नहीं रखता आए लोग आगे है और दील लेने के लिए आगे है, काम नहीं, मिस्तरी नहीं यह कोई मिस्तरी कहश्न Youtube.